नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. जीवन में बहुत आपाधापी मची है, बहुत भागदौड़। आप दिन रात मेहनत करते हैं, पूजा का कभी-कभी समय नहीं मिलता। आपके दिल में चाहत तो होती है कि हम भी बैठकर पुष्प अर्पित करें, जल अर्पित करें, घर में कथा करवाएं, भागवत करें, बहुत तरह की चीज़ें हैं, लेकिन आप कर नहीं पा रहे। आपकी भी कुछ मजबूरियां हैं। तब एक छोटा सा मंत्र जो महामंत्र है, जीवन के कष्ट मिटाएंगे। इस भाग दौड़ भरी जीवन में पूजा पाठ के लिए बहुत सारे लोगों के पास समय नहीं है, क्योंकि पूजा पाठ के लिए सिर्फ पाँच मिनट दस मिनट का समय नहीं चाहिए, मन से भी तो पूजा करना होगा ना। जब आप दिल से ही तैयार नहीं हैं, सिर्फ फूल चढ़ा दिए, जल चढ़ा दिए, तो इससे तो आपको फल नहीं मिलता। तो आज हम आपको एक ऐसा हम मंत्र इसको कह सकते हैं जो आपको आपके तमाम पूजा पाठ कर्म कांड के फल आपको देंगे, क्योंकि स्वयं माँ पार्वती भी इस मंत्र का जप करती हैं। अब इससे ज़्यादा इस मंत्र के बारे में हम क्या कहें आपसे। तो चलिए एक छोटी सी दो शब्दों में कहानी है, इसके जरिए आप समझ जाइएगा इस मंत्र की महिमा क्या है। एक बार भूत भावन भगवान शिव ने अपनी प्राण वल्लभा पार्वती जी से अपने ही साथ भोजन करने का अनुरोध किया। तब माँ भगवती पार्वती जी ने यह कहकर टाला कि वे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर रही हैं। थोड़ी देर तक प्रतीक्षा करके शिव जी फिर से माँ पार्वती को बुलाते हैं, तब भी माँ पार्वती यही कहती हैं कि वे विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ के विश्राम के बाद ही आ सकेंगी। अब शिवजी को शीघ्रता थी, भोजन ठंडा हो रहा था, इसलिए भगवान भूत भावन ने कहा, पार्वती राम राम कहो। एक बार राम कहने से विष्णु सहस्त्र नाम का संपूर्ण पाठ का फल मिल जाता है, क्योंकि भगवान श्री राम ही विष्णु सहस्त्र नाम के तुल्य हैं। इस प्रकार शिवजी के मुख से राम इन दो अक्षर के नाम का विष्णु सहस्त्र नाम के समान सुनकर राम इस नाम का जप करके माँ पार्वती जी ने प्रसन्न होकर शिवजी के साथ भोजन किया। सहस नाम सम सुनी शिववाणी, जपि जेई पिय संग भवानी। और वो मंत्र जिसका आपको इंतजार है, देखिए इस मंत्र को श्री राम तारक मंत्र कहते हैं और वो मंत्र है राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। आप सिर्फ राम भी शब्द जप कर सकते हैं। सुबह सुबह सोकर उठने के बाद, पूजा करने के बाद आत्मसात कर लीजिए, क्योंकि स्वयं माँ पार्वती जपती हैं, भगवान शिव जपते हैं। और नहीं तो राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने, इस मंत्र का जप आप रोज कम से तो फ़िलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।